बिग बॉस 14 अपने नई कंटेस्टन की बज़े से कम और पुराने कंटेस्टन की बज़े से ज़ादा याद किया जा रहा है इस सीजन में हर उस कंटेस्टेंट को बुलाया गया है जिसने पिछली सीजन में बहतरीन परफॉर्म किया हो इसी लिस्ट में लगातार आसिम रियास का भी नाम सामने आ रहा है विगोस की तरफ से कई मोको पर आसिम को ओफर दिया गया उन्हें सीजन 14 का हिस्सा बनने के लिए भी कहा गया है लेकिन हर बार एक्टर नाम ही जवाब दिये जा रही है एक बद फिर से मेकर्स को आसिम रियास की तरफ से मायूसी हाथ लगी है बताया जा रहा है किस बार विकिन का वार पर मेकर्स आसिम को बतोर गैस्ट बुलाना चाहते थे जिस तरह से सिधार शिकला ने उस विकिन का वार को होस किया था ठीक वैसे ही आसिम को भी मौकात दिया गया था लेकिन एक्टर ने उस ओफर को सीरी से खारिच कर दिया अब बताया जा रहा है कि आसिम ने सल्मान खान की वज़ा से वो ओफर मना किया था वो सल्मान खान के अनुपस्थती में शोका हिस्सा नहीं बनना चाहते थे उनकी इच्छा थी कि सल्मान खान सेट पर मोजूद रहे खबरों के मताबिक जब सल्मान खान फिर से वीकिन का वार को होस्ट करने लगेंगे तब आसिम रियास को भी बतोर गैस्ट बुलाया जा सकता है मालूम हो कि आसिम के लिए बिग बॉस फैन्स के मन में बहुत दीवान गी है बिग बॉस सीजन 14 से जुड़ी हर एक अपडेट, हर एक खबर, कटलेस अंसीन अंग देखा सबसे पहरे जानने के लिए चैनल के साथ बनी रगी चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे जर्या बहुत कर दो सबस्क्राइब करें अफे बन्हेंट